आज की खेल की दुनिया को हिरान करके रख देने वाला मैच फिक्सिंग का मुद्दा अब एक और नई दौर पर पहुँच गया है क्रिकेट के प्रमुक खिलारी प्रशाद वर्मा का मैच फिक्सिंग में संबंध है ये जानकर उनके ब्रशनसिकों में गर्मा गर्मी है तुम मेरी एक छोटी सी गलती की वज़े से मुझे पिछले तीन सालों से ब्लैक मेल कर रहे हो मुझे एक मैच फिक्सर बना दिया है छोटी सी गलती कहा है तुम शराब के नशे में किसी मामली लड़की के साथ नहीं डौन डिशी वर्दन की वाइफ के साथ थे अगर ये बात उसे पता चली न तो तेरी लाश भी नहीं मिलेगी मेरे पास अपनी जान देने के सिवा कुछ पे नहीं बचा है बीसी सी आई ने प्रशांत वर्मा पर आज इवन प्रतिबन लगाने के सजा की घोशना की है भारत को कई अवस्मानिय जीत दिलाने वाले युवा खिलारी पर देश की जनता देश से गद्दारी करने के लिए उस पे आक्रोश जता रही है प्रशांत वर्मा की आत्महत्या के पीछे कई बाते हो रही है पुलिस का कहना ये भी है कि इसके पीछे किसी अंजान आदमी का हाथ हो सकता है पिछले छे मैने में शहर के चार प्रमुख विक्तियों की सुसाइट के कारण मौत हुई है इन सभी सुसाइट के पीछे असली करण कुछ और ऐसा शक हो रहा है आपका क्या कहना है सर सब कुछ अनलाइज करने के बाद विकेम टू ए कंक्लूजिजन दैड दिस इस प्यॉरली अन एक्ट आफ अफ प्रोफेशनल ब्लैक मेलर आखिर वो हाई कॉन सर मुझे पता नहीं लेकिन अन्देशा है कि कोई परशान वर्मा जैसे हाई प्रफाइल लोगों को टार्गेट कर रहा है सर मीडिया के द्वारा ब्लैक मेलर को आप कुछ मेसेज देना चाहते है सच बहुत दिनों तक खामोश नहीं रहता सामने जरूर आएगा और उसके बाद वो बचेगा नहीं यह स्टेट्मेंट नहीं है उसके लिए वार्निंग है उसके लिए वार्निंग है ओ हो डाट एकदम हीरो की जैसे दिख रहे हैं सुपब चुप रहे हैं नो टंकी कहीं की हेलो टीवी बहुत देख लिया अपनी बेटी का है में में स्टेक शट दिखने में तो बच्ची है लेकिन बात्रूम में कपड़े बदलते वक्त देखना चाहिए उसे बहुत खुपसूरत बेटी पैदा किया है कुछ नहीं कुछ नहीं बात्रूम की बाते बेडरूम में यह अच्ची लगती है कौन हो तुम क्रिकेटर परशांत वर्मा के बारे में जो रिपोर्ट तुमने बनाई है उसके पेज 14 पैरा 3 में तुमने जिस सिंटेंस को अंडरलाइंग किया है उन आत्महत्याओं की मिस्टरी के पीछे मैं ही हूँ मेहनत करने पर जो पसीन आता है उसे पोचो तो साफ हो सकता है लेकिन जो डर से आए वो कभी साफ नहीं होता एसी 25 पर है 18 पर कर तो पसीरा कम हो जाएगा हे कहा हो तुम हलो आफिसर मैं हवा हूँ हवा कहीं भी आ सकती है रिसेंटली तेरी बेटी के बात्रूम में आय थी अब तेरे बेट्रूम में आ रही है तुम्हें क्या चाहिए पहला फाइल क्लोज करो दूसरा जब भी कॉल करू उसे अटेंड करना मुझे नहीं पता कि तु कौन है लेकिन किसी न किसी दिन किसी के हाथ जरूर पड़ेगा उसकी भी कोई वीकनेस होगी सबकी जिन्दगी में कुछ चीज़े होती है जो किसी को पता नहीं लगनी चाहिए उन्हें कैच करना और कैश में बदलना दाट्स माइब बिसनेस मैं बदलना चाहता हूं अगर समझ में यहां करूं वैसे आप क्या करते हैं कोई काम दाब नहीं करता बैठा रहता है और अपके भाई क्या करते हैं और का करेक्टर एक मिस्ट्री जासा है शायदी कभी किसी को समझ में आये कि कुए दिखाए नहीं देता है क्या दिखाए देता है ना तुम्हारी कजरारी आखे गुलाबी-गुलाबी हूट और यह चांस गोल चेहरा सब दिखता है ज्यादा बत्तम ही सिखी ना तो पुलिस को कॉल करके अंदर करवा दूंगी अप्पु दादा नाम है मेरा अगर मैं चाहू ना तो दावुद को भी आला के खड़ा कर सकता हूं को याद लागा के तो दिखाए लड़की को इस तरे चेहना बहुत ही गलत है यह गलत काम करे भाशन दे रहा है लड़की है तो देखेंगे ना अच्छी लगी तो टक्कर मारेंगे संद मोड वा तो चूके भी देख लेंगे उसके लिए तना ड्रामा क्यों अभी तो सिर्फ टक्कर ही मारी है ना कि प्रोब्लम जान बुझकर टक्कर मार के परिशान कर रहा है कोई बात नहीं आप थोड़ा साइड हो जाई है मैं डील करता हूं जो मुझसे डील करने आता हूं वीलचेर पे जाता है चल निकाल चुप चाप इस लड़की को सौरी बोलते है अप्पू और सौरी बोलेगा किट्टू सौरी बुलवाने तक छोड़ता नहीं हीरो पंति दिखा रहा है रोको से रोको से प्लीज रोको से यार प्लीज शायद उसे कुत्तों से डर लगता है छोड़ दीजे इसे सौरी बोल कि अन्यादित है गींधे। मैं आपने एक भी पाइडा में एक जाअल मैं घौनी नहीं हो मैं भूहा बाट गुभाई तोछ नहीं की जॉनिट की है हाँ तो किईडया करने कि यही हमारा प्रोफेशन दों को किड़नएप करके पैसे मंगते हो शरम नहीं आती कोरिया के लोग आपके कुट्टे को खाँएंगे अरे कुछ नहीं नहीं कि लिए खेंक लिए शूधतनार संघ्ड़ी आफ्ञात के लिए एकники समझ किया कहा आना होगा चार मिनार पुरानी मश्चिब क्या हुआ पापा वट आपन क्या हुआ जी कि सोचा था कि लड़किया ही अनसेफ है लेकिन यहां तो लोग कुद्टों को भी नहीं छोड़ते हैं हुदी उडाल गया ही पैसे ही चल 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 यार तू ज्यार तू ज्याद मत पिया घर पुरानी लड़कियां और शराब एक जैसी होती है यार किसे थोड़ा सा कॉंसेंट्रेट करते ही कनेक्ट हो जाती है कंटिनी करो तो हम मरते हैं जिन्दे की भर खाने पीने का ज्यादा सोचने का नहीं एश करने का अगर यह प्रैण नहीं तो दूसरा तो पैक पीकर घर जाओ टेंशन अलो एक गंटे में आपके कर पें इंकम टेक्स किरेट पड़े ही अलो कौन बोल रहों अलो अलो एंकम टेक्स किरेट पड़ने पड़ने परने वाली है कब साफ करो सबकोच ए डालने से पहले रेड किली का जा रहे हैं ये कभी नहीं पूछना ची यादे वालो दॉड कोल गयने पेन के क्या करेगी डाल दे सब कुछ सीज करके हेड़ कौर्टर में भेज़ दो आया माधिति नाराय कमिशनर अफ इंकम टेक्स आपको फोन में नहीं किया रहा है एक घंटे में आपके घर पें इंकम टेक्स देट परने वाली है निमासी बाबा इस राज में सबसे जादा जाने माने स्परिच्वल गुरु अगर इंके प्रावचन YouTube पर अफलोड करो तो व्यूज लाखों में होते हैं एफबी पर प्क्चर अपलोड करो तो लाइक्स भी लाखों में होते हैं निमासी बाबा के लगते बड़े बड़े टेंट हैं यह भूमी पर भगवान के एजएंट हैं सब हाथ के लखीरें देखकर भवश बताते हैं लेकिन बाबा इस्टोरी लाइन जुनकरस। में अच्छे होने के लिए अच्छी होने के लिए अपना राजा मेरी बात मान कर बाहू बली सीजन में रिलीज की उसने देखो कितनी बड़ी हिट हुई देट के साथ साथ फेट भी बदलता है बच्चा मेरे लिए समय सारी भकती ने वेट कर रही है जाकर उन्हें अनुभव करना है उन्हें अनुगरह करना है प्रेम के विशे में, प्रेम अभिशेक सिनेमा में, बारवेरील में, 48 स्वे सीन में, स्वामी जी ने कहा है, देखो, सिर्फ एक ही तरफ देखो, दूसरी तरफ देखने की कोशिश मत करो, नहीं सह पाऊगे, इसलिए हमें प्यार सिर्फ एक ही तरफ देख कर करना चाहिए, ब बाबा की लीला महान है बाबा आजकल मेरी जिन्दगी बहुत ही बेकार हो गई है दुर भाग कि मेरे आसपास वाइफाई की तरह घुमता रहता है एक भी शब्द बोलता हूं तो ऐसा लगता है कि जैसे कुट्टे की जिन्दगी बाबा आपको तो पास प्रेजेंट फ्यूचर सब पता रहता है जब तक यह बाबा तुम्हारे साथ है तुम्हें कोई कुछ नहीं कर सकता यार मुझे इस कुट्टे को देखके लग रहा है कि जितना मांगेंगे उत्ता देखा मेरी बात पर यकीन क काम कर रहे हैं दो दिन में ब्याज के साथ मूल भी आधा चुका देंगे वह सब ठीक है पहले यह बता हो कहां हम अम्रावती जा रहे थे लेकिन अब कुनूर में है कुनूर से राइट में देख ज़रा अब तेरी अब निकल आपानो यह ऑफार से काम को बढ़ा पर यहज्ड पार यह कैसे अधरा के अब आप्व वहाँ प्रा यह अधरा तो प्रास्त हो मेंगे चाल्ड़ने किस जावी बिस्टाव अधरा के वार्ट यह ज़त्य है ज़ूत ज़त़्ाम आपया के यह ज़त्य वह कि निखना उसने क्या का उसने क्या का सुनाए ने दिया भाई तो रुक चूंगया वह बाग को ने चुनिए ने दिया ने चल्ड भागो इजने चुटए और वाहत इन चुटए पाइविए ऑचान की.. हेलो? हाँ क्योंब भाहिए.. क्यों हो रहे? नहीं होते तब नहीं देशकते हैं जब और नहीं देशकते हम जादा ने यह बहुत कि यहां कितना नाम है और पता है कितने लोग आपसे पियार करते हैं थोड़े दिन पहले एक यह लड़की आकर तुम भाई को जानते होना मुझे उनसे मिलना है तो आप मेरे भाई हैं। उसके नहीं। उसके तू कुछ और है। ऐसी बात है। ये भाई को फिर से यह दिला। अभी वह सब क्यों। क्या हुआ भाई। मैंने भी एक लड़की से प्यार किया। फिर शुरू हो गया। वो भी मुझे प्यार करती थी हाँ फिर क्या हुआ फोन पर कभी मिले नहीं हम लो अभी तक नहीं मिले एक बार मिले गया था उससे उसके सामने गुटनों की बल बैट कर बाहर पहला कर मैंने कहा आई लव यू उस लड़की ने क्या कहा हाँ यो मर गई वे चारीव हार्ट अटेक्क से क्या तुम्हें कैसे बता तुम्हारा चेहरा है यह सा मेरीब लव स्टोरी है इसलिए आपके इमोशन्स पहचानगी तरहीं भीलव नवस्टोरी है मेरी पहली बार लड़की को आपकी वजह से देखा था था समझाने बता बताओंगा लेकिन आपको मुझे थोड़ा टाइम देना पड़िगा अगर स्टोरी अच्छी लगी तो टाइम दोंगा अगर अच्छी नहीं लगी तो तेरी किड़ी निकाल लोंगा ठीक है भाई कि फ्लैश बैक में एक दिन कि अगर कल हमारी कार कंपणी बहुत सक्सेस्फुल होकर टाटा टॉयटा की कॉम्पिटेशन में आ जाए ना तो अभी हमें ऐसे मिलकर रहना है तो बाद में देख लेंगे पहले दाल के लिए टमाटर कंपड़ेंगे जाके लेकिए अब देख लेना टागेट अगर टॉयटा तो टॉयटा आएगी टमाटर है तो टमाटर आएगे और तेरी लिए तो वही ज्यादा है अरे अपो आज का क्लेक्शन कितना है 9200 बाई अपना ठागेट रीच होने के लिए और कितना चाहिए टमाटर के लिए टोयटा के लिए पूशना नहीं गदे सपने तो थोड़े किसी धरोईन ग्वीड़ नहीं ही हिद्धन रडा पे यह हम का किर नहीं होता भी चारल थेय्ट सिन्सूर थे लगन गहेंगे वोल दो असदो आ में गDBार अक्र कण्त बैड देल में कार पारके के जूपपर लाइं कर भी की में लड़कियों के आवाज बहुत ही अच्छी लगती है मेरा शोना शानु और तो उसे सच बोलने वाला आज तक ऊपर नहीं आया चाहे वो मैकनिक हो या पती हो तु कार रेडी करके रख मैं पून रीचार्ज करके आता हूं जे बज रहें वैसे भी शाम को मुझे दिखाई नहीं देता अब इन्हें कैसे मैनेज करूं क्या हुआ तूने तो कहा था कि पांच बज़े बच टॉप प्याएगा साड़े पांच बज रहे हैं उसकी घड़ी बंद होगी आ जाएगा बाई मतलब उसका किड़ लैप करने के लिए मुझे उसका वेट करना पड़ेगा बाई अपन घाली हाद गये तो जिग्गु बाई अपनी जान ले लेंगे बाई वकवास बनकर उसे माफ्या फिल्ड में मैंने ब्रेक दिया था बतकिस्मती से मैं साइड हो गया और वो मेरा बॉस बन गया है बोलो पारो यह जान यह फोन की कानी का है वाई रोज इससे समय फोन आता है उसके बाद आप रोते हो बाई मैं और पारो पियार करते थे हमारी शादी कमोरत रात में रखा गया था मैं नहीं गया जो गया वो नाइट वौच्छमेंन था वो सुबाँ बाहर नहीं निकलता तस सालों से ऐसे ही मा बनता है लेकिन मुझे गुस्सा साथ है यह नहीं आएंगा और कितनी दर वेट करें तो देख लेगा मैं तो नहीं देख सकता अब यहां से निकाल टेप आपकर और गाड़ी स्टार्ट कर अरे हाँ बस टॉपर पहुंच किया हूँ वा गया भाई इसके टाइमिंग कैसी के तैसी सब कुछ बलर हो गया कुछ कहके मैनेज करता हूँ वह पैंट शट वाला है क्या बाई आपको जवाब नहीं फोटो देगे बिना पैचान लिया रेड टिशट वाला यह बाई आशकल तो धोती वाले भी पहन शटी पहनते हैं हम जाकर उसे लाते हैं आप कार गुमाया कर लवाए इसी हालत में कार गुमाऊंगो तो नहीं जाने किसको ठोक दो क्या समझ रखा मुझे मैं को ड्राइवर हूँ ड्राइवर नहीं डॉन हूँ अगर मेरी सटक गई ना तो तुम स है अले टक्कर मत मारो डारेक्शन चेंज हो रहा है अफैर पब्लिक में नहीं तो फिर फ्राइविट में चले क्या है क्या कर रहा है यार अब भी वेट कर रहा हूं पसका पतानी कब आएगी हम और हैं वहने इसको बोल गया था यह भी और इंच भाई हैं क्या वसूली पर गए हैं पहागल बीना सिक्यूर्टी के करजा देना और अकेले सडकों पर घुमना इतनी बार माना किया है कि ऐसा मत क्या करो अरे मैंने किसे कहा था आप किसे लेकर आ गए इस फोटों में और इस लड़के में कोई पड़क नहीं है क्या दोनों एक जैसे ही तो है अरे मैं क्या इसकी तरह दिखता हूं अंधा है क्या इससे कैसे पता चला कि मैं अंधा हूं थोड़ी दिर में जग्गू भाई आएंगे उन्हें ये बात मालूम चलेगी ना तो फिर समझ लेजी हम सब की वाट लग गई भाई प्लीज भाई आप ही ँसकी फेमिली को फोन कर और धमकी दे कि अगर लाक रुपे नहीं मिले तो मार देंगे लोग लाख लुपे देंगे से कहेंगे कि अंजी कि शुका करनों रहे और बाप को मालूम चली तोख रह यह अगवा और प्ला डूँगा और क्या बोल रहें मैं फस जाओंगा पहले यह काम ख़तम करो निकाल रहे तेरे बाप का नाम क्या है वो कहां रहता है उसका नंबर दे भी मेरा कोई नहीं है तीन दोस्त है बस उन्हें पर टिफिन डिनर मुश्किल से मिलता है इसलिए मुझसे आपका कोई फाइदा नहीं होगा तुम अब तक नहीं आए तुम्हारी लिए एक घंडे से वेट कर रहे हूं कब पूछ रही हो डेटिंग क्या तेरा सिर वेटिंग कार डिलीवर के लिए कॉल किया है कहां पर आना है जूपिटर होटेल आकर किस देने वाले थे ना किस बोला हां तु कार बोल रहा है वो किस किस क्या है किस क्या है वह जो यो थो होटेल में देने वाला था किस की discovery को किस नहीं किस मतलब क्या होता है । मतलरत किस मतलब शुबढ़ किस का मतलब तेरे बॉइफरेंड को मैंने किड्नाइप कर लिया है तू लाख रुपे देगी तब हम इसे छोड़ेंगे और अगर नहीं दिया तो समझ ले यह खलास अब तेरे हाथ में इसकी जिंदगी है एड्रेस लिख लिख ले अमीर पेट ओल्ड बंगलो यह तुमनों का सुछ दापा कर लाइट कर लाइट कर रहे हो यह नहीं होगा तो मुझे देखा भी नहीं है अगर वो लड़की आई तो तेरी गल्फ्रेंड है नहीं आई तो कस्ट कि अब बाइट कोई लड़की आई है कि अब क्या फोन आप ने किया था अब देख रहे हैं क्या दिखती है भाई हाँ देखा एक थोड़ा फीका है यह बाई कितनी तो लाल आई है यह लाल तेरे लिए होगी मेरे लिए नहीं है लोग स्कूज मी यह पैसे लेकर छोड़ द दिखने में तो तुम इतनी अमीर लगती हो इतनी खुबसूरत हो लेकिन प्यार करने के वो टपोरी मिला था वाट मैंने उसका चेहरा भी नहीं देखा इसने बिना किसी जान पहचान के लाक रुपे दे दिये यह जरूर अमीर होगी इसे पकड़के इसके बाप को फोन करे तो लाग क्या दस लाग रुपे मिलेंगे एक्स्ट्यूज मी आपका भी जवाब नहीं भाई क्या जबरदर्त आइडिया दिया आपने भाई वह लड़की आई इसलिए बच गया नहीं तो जिग्गु भाई तेरी हड़ी पसली एक कर देता यह क्या यह खुच से बाते कर सिग्रेट प्योंगे कामन सेंस नहीं लेकिन कर्ट सी तो है जला ले कितनी दर कर रहा है जल्दी कर मर गया मार रहा है मैं कहा मार रहा हूं वो मुझे मार रहा है मैंने उससे ही कहा था पकड़ो उसे पकड़ो कर शुचिए पक्ड़ो कर दो कर दो कर दो हेलो हेलो आपने ये क्या कर दिया उन्होंने पैसे क्या मांग लिए आपसे तो आपने रिस्क उठा कर लाख रुपे दे भी दिये ऐसी बात नहीं है कभी-कभी दुनिया भर के पैसों से भी एक जान नहीं बचाई जा सकती ऐसे में लाख रुपियों के लिए एक जान को कैसे जाने दे सकती ही क्यों सही कहाना मैंने एक अंजान इंसान के लिए आपने जान बचाने के लिए जानना जरूरी नहीं है ना कि आटो कार कर लेकर आईएगा टेक केर कि देखकर पता चला लड़की सुंदर है लेकिन जब उसका देल देखा तो पता चला उसका मन भी उतना ही सुंदर है नेक्स्ट डे कार डिलीवरी के लिए कौल किया तो उसने कौल हो जाने के लिए कि यह ठीक है अरे सूपर लड़कियों की बाहार है मूनलाइट में देखकर सुचा था सुंदर है डेलाइट में तो और बें सुंदर लग रही है हाई हाँ हाँ हाई चल कीज दे यह बालू यह बाब जी और वह अपको गाउं से और लोगों को भी बुला लेते बाई तुम्हें थोड़ा गुस्ता जादे है बाई कहां मतलब यह फेज देखर कंफ्यूज हो गया है नहीं स्टेज शो करके आ रहे हैं यह तबला बजाती है और में म्रिदंग बजाती हो वा क्या बजाती है आपकी कार रिपिर हो गई है एक बार टेस्ट्राइब करेंग अगर कोई प्रॉब्लम हो तो कॉल कीजिए गा हमारे पड़ोस में काम वाली नहीं आ रहे है बहुत प्रॉब्लम है आप आके काम कर सकते हैं कार में कोई प्रॉब्लम हो तो कॉल करनी के लिए कह रहा हूं क्लास का टाइम हो रहा है कीस देंगे थैंक यू भाई भगवान की मरिज़े से एक बार मिले थे लेकिन अब दुबारा कब मुलाकात होगी यह नहीं पता पहली बार तो भगवान मिला देते हैं यार दूसरी बार हमें खुद कोशिश करने बढ़े शाम तक उस लड़की की कार आ जाएगी नहीं तो देखना कॉल आ जाएगा कॉल क्यों आगा क्योंकि उस लर्की की कार खराब हो जाएगी नहीं क्या का था ए जानू का फोन है यार उठाना हलो मेरे का खराब होगी है सच में हां सच में कहां क्या हुआ क्या हुआ कॉले से आते वर्क्त कार खराब होगी कारबोरेटर खराब हो गया होगा हां मतलब उस दिन एंजिन प क्या कहा एक गंटा अगर आपको अर्जेंट कहा में तो बताइए यह बाइक पर ड्रॉप कर देगा इसके साथ चीची मैंनी जाओंगी घबरागी इसने एक साल सर्कस में काम किया है आपको बहुत अच्छे से हैंडल करें आप इस सब की टेंचर मतलिजिए आप तो बस कॉफ बॉइस के बॉइफ्रेंट होना तो कॉमन चीज है इसलिए इन्हें पूछ रहा था वैसे इन्फरमेशन दो में चाहिए क्यों मतलब बॉइफ्रेंट की भी तो कार होगी ना उन्हें भी हमारे गैरेज में लाने को कहिए अच्छा कवर किया आपके पापा क्या करते हैं सब आपकी स्माइल बहुत अच्छी है बिस्किट खाओगे नहीं आप क्लास टॉपर है ना आपको कैसे पता आपकी तरह साइलेंट रहने वाली लड़किया अच्छे से पढ़ती हैं क्रीम बिस्किट चाहिए वन सेकंड जिस गाड़े में सालेंसर ना हो ऐसी गाड़ी को सहन क बहुत मुश्किल हो जाता है अगर इस बार आवाज करें तो उसके पूर्जे तोड़ देना बाई एक गंड़ा हो गया तो चलते हैं क्या एक गंड़ा हो गया आप से बात करते हुए वक्का पता ही नहीं चला वेटार बिस्कट पुराने हो गया है अगली बार बदल देना क्या बोलता है आप तो पटाली या ना आपकी का ठीक हो गया क्या रे कुछ क्याम बना किया कहा यार वो कबाब में हटी बेंगे बैठी थी ना तो टेंशन मतले किसी में किसी दिनी कार लिक अपनी गराज में आए तो ब्रेक निकाल दिनी इसले में पब्लिक बॉड्यार टारोडी ये ये फाली नहीं है इस टीम सब अपने अपने काम में एकस्पर्ट हैं पता होना चींटाहिए ना की प्रॉब्लम कहां है पता होना चींट जितना बड़ा एकसपप्प्रो देखे बगार बतना गलत है अज पर खराब हो घराज में लाडे के बाद किट्टू वाइरिंग प्रॉब्लम एक्सपर्ट थोड़ा वाइरिंग इस्यू है ना दो गंटे में ठीक करी देंगे दो गंटे लेगे इन दो घंटो में हम थेटर में मुवी देखेंगे और किट्टू हमें कंपनी देगा है रहां इसक्टी यह देखिए मेरा दोस टिकेट पूरी प्रिपेरेशन के साथ आए हो चलो चलते हैं अब तुझे होरोर मुवी मिली थी क्या रोमांस करने के लिए होरोर मुवी साही होती है यार तभी तो टचिंग होती है अरे क्या हुआ आप मुवी ख़थम बताया ही चली गई बहुत डर गहीं थी क्या मुझे यसी हॉरर कॉमेडी मुवी बहुत पसंद है और आपको मुझे भी स्क्रीन पर हॉरर और उसे देख़ेश्च में यह तो एक साइड इफेक्ट होता है ना जैसे जैसे इंजन प्रोब्लम आती ही वैसे वैसे गराज आजाओंगी नहीं प्रोब्लेम्स क्रेट करके खार खराब मत करो फ्रेंड्स आप दस मिनिट अंदर बिठिए मैं कार्ठी करके आता हूं आप लोग ग्रेजुएट्स हैं कॉलेज में में केनिकल इंजिनियर्स हैं लीज पर यह गैरीज चलाते हैं मतलब आपकी कॉलेज से फ्रेंड्शिप हैं उससे भी पहले से कॉफी शेहर के बाहर जो आनाथाले है ना वह हमारा ही है वाव आप लोग ने बनाया नहीं हम वहां बड़े हूँ आज लेट क्यों आया डैडी से जगडा हो गया यार किटू गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है गयर ब्लॉक हो गया शायद एक बड़ देखना सरा बाई बाई बटा वो कौन है सनी नाम है उसका उसका बाप उसे काम पर भेजता था और यह उसे स्कूल भेजता है मंतली सेलरी और उसकी फीस भी देते हैं हम कहते हैं हमें क्या करना इसके माबब देख लेंगे पर यह सुनता ही नहीं है उन्हें बोलो कि बच्चों से काम न जैसे अक्सिजन के बिना इंसान मर जाता है ना एजूकेशन के बिना इंसान का फ्यूशर मर जाता है इसकी फिलोसफी है थैंक यू हमारी इतनी सारी प्लानिंग के बाउजू दो फ्रेंड कहके चले गई यार उसे तेरी फिलिंग समझ भी आ रही है मुझे तो ऐसा नहीं लगता यार मुझे भी लगता है फिलिंग्स में म्यूजिक अड़ करके अब उससे मैं अच्छे से समझाऊंगा हलो कौन मैं किट्टू बोल रहा हूँ फ्रॉम कार केर कार रिपेर की थी न तो पता करने के लिए कॉल किया की कैसी है कल ही रिपेर करवाई थी न इतनी जल्दी क्या होगा नहीं मतलब रिपेर की थी न तो डेली एक बार कॉल करके हाल चल पुछना हमारी रेस्पॉन सिबि रखा है क्या देखो यह फेस्बुक वाट्साप ज्यादा यूज मत करना समझ में आया आ रहा है किट्टू अगर तुम्हें कोई लड़की पसंद आई तो तुम प्रपोस कैसे करोगे मैं प्रपोस नहीं करूंगा तो फिर प्यार तो एक फीलिंग है अपनी फीलिंग सामन सचाही हो तो पक्का समझ में आएगा मतलब क्या मेरे प्यार में सचाही नहीं है तुम्हारा प्यार तो तुम्हें मेरी फिलिंग समझ नहीं आ रही है न तो जो पुलेगा मुझे समझ में याइगा देख भाई कर जा लेने के बाद फ्रेंड और ब्रेकप के बाद गल्फेंड फोन ने उठाती है सब जानते है अब तेरी तो तेरे मुझे अच्छे बाते निकलती नहीं है क्या है हाई वन वी कहा था चार दिन में आ गई मिस्किया मुझे नहीं करूंगी तब ही तो जल्दी वापस आ गई ना हाँ सुना एरपोर्ट से सीधे यहां आई हो हां आदे घंटे में हॉस्टेल नहीं पहुचे तो वाड़न इंट्री नहीं देखी फिर भी तुम्हें देखने के लि घर लिया है उसके बाद ही मैं तुम्हें मेरे पापा से मिलवाने लेकर जाओंगी है सुन लिया मेरी शादी भी फिक्स हो गई है सोचा था गैरेज खरीद कर ओनर बन जाएंगे अगर तेरी शादी हो गई तो मैडम के पास फिर से वरकर बन के काम करना पड़ेगा वाट त थोड़ी देर रुको ना देखा कार भी जाना नहीं चाती किट्टू देर हो गई है कैसे जाओं बाइक से चलो चलते हैं थेंक्यू किट्टू बाई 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 गुद नाइट जानो क्या है कुछ नहीं वो तुम कुछ मांगना चाहते हो थोड़ा उधार दोगी मुझे कल मैं लोटा दूँगा कितने पैसे नहीं मांग रहा हूं किस ओके किस चाहिए तुम्हें और कल वापस भी लोटा दोगे ज्यादा रोमेंटिक मत बनो ऐसा क्यों गह रही हो देने पर लेने की फिलिंग और लेने पर देने की फिलिंग किसमें तो है दे दो ना नो वे यह सब शादी के बाद शादी के बाद तो फिर प्यार क्यों किया सिर्फ देखने के लिए शादी के बाद जो करते हैं उसे शादी से पहले करने के लिए ही प्यार क्रियेट किया है प्लीज सिर्फ एक बार किटू कोई देख लेगा कोई नहीं देखेगा प्लीज द स्क्रिश्म में किस मैं की आई और फील में करूँ जो तो ही करूं सब्सक्राइब तो ठीक है हां तो फिर तुमने डुएंट भी गाया डुएट क्यों भाई रिप्लोक देखंआ किस जमाने से हो आज केल गाने कौन देखता है हम तो सीधा सीन देखते हैं कि यह लोले सब का बोनस अबाउट तेरे तीने जार और तेरे भी तीने जार तेक है ठीक है एक रिपेर हो गई हाँ प्लग प्रॉब्लम थी वह हो गई यार जानकी के कार वह यह बैग था मैं ही तुम्हें कॉल करना चाहती थी क्यों किसको भूल नहीं पा रहे हूं क्या इसलिए बैग भूल गई ओ नू उसमें 25 लाक्स है 25 लाक्स बोला था ना प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं पापा ने एडवांस देने के लिए भीजवाय थे तुम इतनी केरलेस कैसे और शादी के बाद तुम घर कैसे संभालोगी संभालने के लिए तुम होना टेंशन नहीं है तुम्हारे पास रखो कल सुबह ले जाओंगी मैं क्यूं अभी मैं तुम्हें लाकर देता हूं किसके लिए आ रहे हो मैं सब जानती हूं यार कभी सोच किस दे यार यह ले है किट्टू किट्टू क्या हुआ अरे बैग में पैसे नहीं है यार और वह भी कही नजर नहीं आ रहा है पैसे बहुत बुरे होते हैं यार मुझे भी बुरा बना दिया अपनी जिन्दगी ग्रीज के दागों के साथ गैरेज में भीत गई इसलिए अपनी बच्ची जिन्दगी को और इस अपर्चुनिटी को वेस्ट नहीं करना चाहता है इसलिए पैसे लेकर भाग रहा हूं मु नहीं संबल सका तो क्या मेरी बेटी को खाग संभालेगा अर्या हमने गराज खरेदने के पैसे बजाए थे ना उसमें 10 लाग तो हो गई और 15 लाग अरेंज करके उसे दे दे देंगे ना तू पागल हो गया क्या अबे उसमें तो तेरे पैसे भी है क्या बोल रहा है तेरी है मेरी परबब नहीं क्या अब है अब ऐस हमपने के बगैर पैसा देता है भागने वाले ज्यादा हो गया शायद प्रापरटी ऑस्पिटल को बेजदे में यार तरह हात जोडता हूं तु यहाँ पर क्यों आ गया एक बात बताओ वो इसलिए कि हमारे बिजनेस में रोज हॉस्पिटल जाना पड़ता है तो भाई ने टाइम बचाने के लिए हॉस्पिटल यहीं पर खुलवा दिया यह भाई आया है क्या वो अंदर बैठें भाई यह लोग कौन है अरे आप भूल गए उस दिना मैं माल कर भाग गया था यह वही है उसने नहीं इसने मारा था बगल में तो यह था ना तब यह था ही नहीं अभी तो है ना आपको क्या हो गया भाई तू बच्चा है बड़ा होगा फिर समझ में आएगा तुम लोग क्य क्या मन चाहा करजा दें आपको कौन है यह लोग करजे के लिए भाई यह बताओ किता चाहिए 15 लाग भाई पॉरी करके पैसे प्याइब हैं यह बहाई में तो मुझे भगवान दिखाई दे रहे हैं मुझे तो निमासी बाबा दिख रहे हैं शुरू में बाबा लगते अं करजा देते वक्त बीपीचे करवाते हैं लट सेंपल क्यों करजा देने के लिए लोग आएडी प्रूफ या एड्रेस प्रूफ मांगते हैं लेकिन यह लोग तो ब्लड ग्रूप बिना सिक्यूरिटी का धंदा है तुम्हारी सेहत हमारी जरूरत है यह क्या है आखे गई न बगल में आखों का क्लीनिक होगा नशे में चिला रहा होगा नशाना चड़ने पर चिला रहा है दस टका ब्याज इसे लिए अपना बॉप जी बुरा है लेकिन उत्रा बुरा भी नहीं है ऐसा क्यों पैसा लेके गया और कार छोड़ दिये अरे नहीं यार बैक छोड़ गय देख ना पैसे तो आ रहें जोगे बैक कहां से लाते रहे है जानू तुम आ गई कब आई अब ही तो आ रही हूं यलो बैग येलो कीज ओके थैंक यू आप टू लीव जानू है या नहीं चेक कर लो ना इसमें चेक क्या करते और या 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 इसा क्यों कह रहा है बैग और क वैसे बॉब जी कहा है वो अनाथ है ना मतलब उसकी दादे भी अनाथ है इसलिए अनाथ है आरे आहां जानु जानु जानम देता है इंसान इंसान को देता है अनाथ जाओ जाओ ऐसे विए नाथ जान दिन रात मेहनत करें जैसे तैसे एक मैने का ब्याज चुका तिया लेकिन जब हमारे अपू को अपाकर लाए तब समझ में आया कि करजा लेना क्या होता है बाई नियुक्या ऐसे लेन देना नहीं कि इसका कोई लेना देना नहीं है कर्जा चुकाने की जिम्मेदारी मेरी इसे छोड़ दीजे की तो आपने इसका निकालना है तेरा भी निकाल से लेंगे रभी इंड कमें डोक्टरी हाए इंड एमनेक्न हम आख मेतना तर Ay no ङुआ कि यह deine लाइक क हो झालने ये कोर्स में हाई चालने के लिए कोति शुकानों ह Howard पक्का देंगा भाई बरोजा क्रोड़े प्लीज नहीं तो मेरा हाट मेरा दिल निकालके दें जा चल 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 दी किया होगा आज के लिए किड़नी निकाल रहा था मूल के लिए क्या निकालेगा समझ नहीं आ रहा है दर्मत यार सबके लिए बाबा अब आपी को रास्ता दिखाऊ ना हमारा पपी लापता है जो लाएगा उसे दस जार रुपए मिलेंगे तू क्या चाता है उस कुत्ते के लिए लोग गली जख मारें बाबा है ना यार पोस्तर दिखाने वाले भगवान ने पपी को भी तो द कहां गैर बगवान देता थो छब पर भाड करों सबकुस निमासी बाबा की देच है जै को अब बात बता यार 15 लकी लिए कि प्रमध्र Яन करने के लिए प्लाइन चाहिए आ डेंगे पत्रप्र näm करो खुश हो जाएगा वह और पकड़े तो इंशान तो कोट में जाकर गभाई दे सकता बेचारा कुट्टा क्या करेगा वह तो बेजुबान होता है नहीं बोल पाएगा अपनी किद्नी बचाने का दूसरा तरीका नहीं है एक्जाक्ली पर यार कुट्टे के लिए उतने पैसे देंगे क्या एक जमाने में कुट्टे इसके तरह जस्ट आनिमल्स थे लेकिन अभी एक पैसा भीक ना देने वाला भी बिल्डिंग कुट्टो के नाम कर रहा है घर के लोगों को कुट्टो की तरह देखते और कुट्टो को घर वालों की तरह और वैसे हम कितना मांगेंगे 25 या 50 वा तुझे आइडिया आते कैसे हैं सवभाग्य कार दिखाता है दुरभाग् दुर्ण इस विश्चे पता लगता है कि लडगियां उने फॉलों करने इसे निसे निंगे पने उनके फॉलों करने से पड़ती तू चुपकर मैं वाच्मेन का ध्यान डाइवट करता हूं तू कुट्य को उठा कर लिया है माची से क्या और क्या ये तो वही बात होगी चो बड़ा धमागा चोटा क्यों मेरे जितना है अंदर एक और है तीन है गया काम से कै एएएएएएएएएएएएएएएएए एएएएएएएएएएएएbay oh ительно कर एएएएएव आहाईएएएए जिम्लिण रूगएएएएएए आटाएएएएएएएऐए जबतोड़ कि शूुदि अझाल्रै याल्राध्यों! कर दो कि अपना है अपना है अपना यह परसो दूसरा था ना नया पेट के छेंटर शुरु किया है नहीं अ है अ है यह दुड़्स ही सु हॉट आ लाइक है हुआ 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 है यह क्या फॉर्म पर्फुम है क्या पसंद आया तेरे लिए था ठाइक्स यार कुट्टों के पीछे भाग भाग के पूरी बॉडी से कुट्टों जैसी बदबु आ रही है इसे मीट परे कहते हैं इसे लगाने पर हम कुट्टों को मोटी हड्डियों की तरह दिखाई देते हैं आज कल ब्रेक अप्स के लिए भी पार्टी होती है है गाइस होब इंजॉइंग पार्टी है है अने बताया था ना मेरे बॉइफ्रेंड के बारे में यह है किट्टू कृष्ण हूर्थी तुम्हारे बॉइफ्रेंड को आई प्रॉब्लम है क्या ऐसा कुछ नहीं है आपके तो आप करते क्या है कारके शेहर का फेमस गराज बेसिंग मेकैनिकल इंजिनियर है आपने अदम पर कुछ बनने की कोशिश कर रहा है यह ओ हो कुट्टों को कितना आप करके वाट जानो इसे कुछ गलत फाहम है हुगयी अचलो हम यहां से चलते हैं वेट वेट कुत्तों को केट्नैप करके मतलब वही तो रुसका धंदा है औरिसके साथ दो लड़के हैं जो यह गाम करते हैं इनका तो पुरा गैंग है हमारे कुट्टे को किड्नाप करके हम ही से 50,000 रुपे ले रहे हैं तुझे ये कहां से मिल गया बढ़ी लिखी हो इंसानों को पढ़ने ही सकती आई पीटी यू जानू और तू निकल यहां से डिस टू मच जट आप ऐसा कुछ नहीं है जानो जो पूछू उसका जवाब दो चीन कुट्टों को मैंने गराज में देखा था उन सको किड्नैप किया था पेट केल सेंटर शुरू किया था अच्छा ऐसा है क्या है पेट किड्नैपर क्रियेटिव है ना गुट गुट इंटेलिजेंट जानू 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 प्लीज जानू मेरी बात सुनो, मैं पूरी बात बता हुआ देखा ना सब केसे हस रहे थे तुम कभी ऐसा करोगे मैंने सोचा भी नहीं था मुझे बस पांच मिनिट दो जानो तुम्हें तो अपनी लाइफ देने वाली थी जानो, मेरा प्यार सच्चा है जानो जी, प्यार नाम का शब्द है तुम्हारे मुझे अच्छा नहीं लगता You are not fit to love मासुम कुतों के प्यार को कैश में बदलने वाला लड़की के प्यार को कैश में नहीं बदल सकता कि कल मेरी प्यार को बीच में रख कर मेरे पापा को ब्लैक मेल नहीं करोगे अब आद अच्छों पड़ गई है उस लड़की को उठाकर लेआँ किस लड़की को जानू को क्या बात करे हो नहीं भाई इंसानू को किड्नैप करना क्राइम है कुतों को भी किड्नैप नहीं कर सकते क्या हे भगवान अरे छोटे छोटे सपने हैं तुम्हारे एक तरफ जीगू को पैसे दे रहा है ब्रेक अप नहीं करता पता नहीं भाई छोटी सी होप तो है भगवान है ना यह हुई ना बात सही है एक्च्वली पता है तुम्हें लेकर किवाए थे दो दिन में किसी का हाट ऑपरेशन है लेकिन तेरी कहानी सुने के बाद लग रहा है तुझे जीना होगा वैसे वो भी इनसान ही है उसके भी रिष्टे होगे प्यार होगा ख्वाईशे होगी कर्जा भी होगा मतलब अभी मेरा दिल निकाल कर टाइम दे ले आपरेशन खेटर रेड़ी है तेरे लिए दो तिन का समय दे रहा हूं मेरा कर्द आ चुका दे नहीं तो अपना दिल मुझे दे दे तिल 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 ले आज़े जाओ कुल्टे के लिए पांच लाग कों देगा अब निवासी बाबा के दर्शन करके काम शुरू करते उसके दर्शन करना बैडल को इन्वाइट करने जैसा होगा मैं नहीं आउँगा सब्सक्राइब है कि पापा ही रो के लिए सही है ना डाबा सार्चिंग स Crimson सर्चिंग तोनों की आमने सामने आगल गे और कट के बाद दोनों में जबड़्स्क एक मिनट यहीरो के पापा का हीरोईन के पापा से युद्वा वह भी घमासान युद्वा मतलब स्क्रीन ही ना वह तो ठीक है सिनेवे का नाम क्या रखा है अमंगल में डंगल रिसेंटली डंगल सुपर हीट हुई किना बाबा उसी से इंस्पायर होकर इसका नाम रखा है इस स्टोरी की बिगनिंग में जो विलेन आया था उस उतारा मैं बताता हूं अब बाबा ने कह दिया ना अब हाँ भाई बोलो प्लेसिंग्स दोगे मुझे आपको क्या जरूत है बाई मैं सबका भगवान हूं आप मेरे बगवान है पर भगवान कॉल करते हैं तो इस ते चौफ आता है मतलब चार्जिंग खटमों गए थी बैक्टरी वीक हो गई है सर बैक ग्राउंड लीक हो भाई धंदे की कसाम खाकर कह रहा हूं कलेक्शन कम हो गया है स्टेट डिवाइद होने के बाद से भक्त बहुत कम हो गया है संताराम अमीर पेट से अमरावती तक तेरी सारी प्रोपटी के लिस्ट मेरे सिस्टम में है ऑनलाइन में आशिरवात के लिए मंतली 6 करोड कृण शॉली ब्र alright पेट श्री वह एलो जान की बोल रही ह JENक टिकट खरीघए घर गया तो बताया कि वो पैसे आपके है फूस्ट में और रहा हो नहीं पहरते तुमने मेरा हाता तुमने नामों तुक्झाय तिस प्यों पैसे बीस तो यह कृत तुमने दी तो ले नाम तुम मुझे नहीं पता है कि हो फिएक करन्सी ज़िख देखो जूत मत बोलो उसने वह पैसे अग्ले दिन दिये थे किछु ने पैसे दे दिये थे तुमसे प्यार करता है ना इसलिए पैसे खोने को तो लाटा दिया होगा तो अई तो अई देखर के क्या दो भता है यह कैश बीन वह थो यह का है इसे लिदा बैब थे क्लिकाइफ यह पापम प्रफ़ी किसका है इसे और वह तो अभेकर सेंटर शूरू किया तो वह कुटा है मुझे बस पांच मिनिट तो चालों तुम्हें तुम्हें अपनी लाइफ तेने वाली थी थोड़ी दिन में कुत्ता आ जाएगा स्मोक रेडी रख अरे या स्मोक का काम मैं देख लोगा ना तूस डॉक पर कॉंसेंट्रेट कर अब यह स्प्रे किसलिए अगरी स्मोक मिस हो जागा तो इस प्रेय यूज़ कर लेंगे बैक अप के लिए ले इसे फीट कर लेंगे चानू कहां हो तूम मैं कार डिलिवरी करने आया हूं हमारी रोस की जगा मिल सकते हो तुमसे बात कर नहीं है कि बहुत कुछ बताना है प्ली प्लीज आरे पांच मिल्ख जाना है उस डॉग को लिए हम चले आँगे तू जानू के पाज लेए प्लीज अलो तो अब हम सब भूच रहे कि आप घर आ रहें या नहीं आगरी आरहा हूं इई, कुटा, कुटा ईई, तुसमोगरे लिगा, तुसमोगरे लिगा, तुसमोगरे चल, चल, चल कर दो कर दो खो कर दो कर दो कर दो हमारी रोज की जगह मिल सकते हो तुमसे बात करने है कि टू बहुत कुछ बताना है प्लीज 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 आज की नैट फुल एंजॉई करेंगे बाई को आने में अभी दो दिन बाकी हैं ये एर जी का घर है येस आई नो रिशी ठीक एर भाई सर आप लोग यहां पर रेट करने आ है रेट करने के लिए लेकिन हमने क्या किया है दिस इंकम टेक्स रेट फोन सीच अफ कर दो कम आउन ये रूम किसका है ये रूम मेरे भाईया का है सर खोलो इसे कीज तो भाईया के पास ही है सर सुरेश ये सर इस अब इस आपन साफ वहां कुछ नहीं मिला सर यार जी बहुत जेन्वीन है सर आइनो लेकिन करना पड़ता है ना पर मैलेटीज है इस सेफ में क्या है मुझे नहीं पता सर इसमें क्या है रिशी इस सेफ को सीज करके एड़कॉर्टर में भेज़ दो अज फ्राइडी है ना मंडे गोने ओफिस अने के लिए बोलो हम उनी के प्रिजेंस में हम इसे ओपन करके चेक करेंगे और अगर वो मंडे नहीं आते हैं तो फिर हमें इसे खोलना पनेगा प्रोजेट किस फाइवनड़ यूरोज येस अंद जस्त अ मिनिट ओके अगर मुझे पता होता तो इनफॉर्म करता पर मुझे भी पता नहीं था सर जाकर सिर्फ पासवर बताना है भाईया उसके बाद वो मैं रिटेंट कर देंगे पासवर मुझे मालूम होता तो पहले ही बता देता थेर वो नहीं लेजा पाते आदित नरान बहुत स्ट्रीट ऑफिसर है सर वो किसी की नहीं सुनते अब क्या होगा सर रेड में सीज की उई सारी चीजों को IT हेड़कौर्टर स के सेफ रूम में रखते हैं उस सेफ रूम को ऊपिन करने के लिए एक एक्सेस कार्ड होता है वो एक्सेस कार्ड भी सिर्फ अपना नाम बहार आए बगएर वो एकसेस कार्ट चाहिए वो हमें क्यों देगा भाईया वो तो बहुत स्ट्रिक्ट ऑफिसर है जाहे जितना स्ट्रिक्ट ऑफिसर हो एक वीक्निस होगी उसकी वीक्नेस ही अपनी स्ट्रेंथ है क्या हुआ विला क्या नहीं यार तुझे क्या हुआ निमासी बाबा इस वक्त समाधी ले रहे हैं यार चाचल फोन करते हैं यह यह उनसे कहीं कि मंड़े आकर मिलेंगे यह प्रिया पहां जी में भी क्या करें जिमी को लेकर बाहर बॉक पे गई है आजाएगी गल्यटन हम वह यह यह खो करेह घ। आदित नरायन जी बोल रहे हैं क्या जैँ मैंने आपकी बेटी को सब्सक्राइग कि कितना पैसा मैंने एक और सब्सक्राइब यह मैंटर पुलिस तक नहीं पहुंचना चाहिए नहीं तो मुझे खामा खाँ, आपकी बेटी को मारना होगा, और उसकी लाश आपको मिले या ना मिले, समझ गया ना? अलो, किटनापर्स, कितने चाहिए? इसकी बेटे ने घर जाकर बता दिया होगा, पूछ रहा है कितने चाहिए? थोड़ा बड़ा आमाउंट है लेकिन मजबूरी है, 5 लैक्स, देखा कुते को कितना चाहता है, 5 लैक्स बोलो तो 5 लैक्स देने के लिए के तइयार होगा, एए, तुम लोगोंने मेरी जान को किटनेब कीया है, आपकी जान को हमारे जान की तरह देख रहे हैं सर, आप ही उस हम सबने मिलकर नहलाया आपकी बेबी बहुत बदमाश है नहलाते वक्त हम पर हाथ रखकर बदमाश ही कर रही थी अगर मेरी बेबी को हाथ भी लगाया तो तुम लोगों को जंदा नहीं चोड़ूँगा अगर यह कुट्य के मामले में इतना पजिसीव है तो बेटी के मामले में कितना पजिसीव होगा इन सबसे हमें क्या लेना देना सार आप हमारे पैसे भेज़ दीजे आपकी बेबी को खर भेज देंगे ठीक है यह बताओ पैसे का लाने है चार मिनार के पास पूरानी हलो पहचाना नहीं थोड़ी देर पहले फोन किया था ना वोई के नैपर बोल रहा हूँ यह क्या है तुम लोग एक नंबर से कॉल नहीं कर सकते क्या अच्छा हमारा फोन टेप करना है तुमें हम कोई छोटे से बच्चे नहीं है अब जो कहता हूँ वो सुनो अब समझा है इतनी बार तойти लेकि इंटी समयगी चितने बार सवाल करेगा उतनी बार तेरी बेटी जलेगे नहीं नहीं मेरी बेटी को कुश मत करने तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही moeten मैं एक करोड और एक्सेस कार्ड लिकर आता हूं यह एक करोड क्यूं भाई ने तो सिफ एक्सेस कार्ड माँगा था ना एक्सेस कार्ड भाईया के लिए करोड रुपे हमारे लिए हे wide हम ह biscuits अलो हुई टाइम सेंस नहीं है क्या आरहा हूं है पांच मिन रृपों चाहई आता है और को अपन और जाए न्रेम्च उतिक सुलेश्पैज के दन्यां करक्स अंता करीन है यह क्या है् chciaई कर में चाहा मेना रहाता हूं कुप्ट्य के जाने के गव में में रास्ता भोल अभी आप देख रहे हैं ने मासी बाबा के सजी सँमारी की तयारियां तयारियां बहुत धुन-धाम से हो रही है आखरी बार उनके दर्शन करने के लिए देश के कोली-कोले से लोग आ रहे हैं आपने इतना बड़ा फैसला क्यों लिया बाबा रात में मुझे त्री मूर्थियों ने बुलाया था बच्चा त्री मूर्थिया मतलब अनिल नसिर जैके ना बाबा नहीं बच्चा ब्रम्हा विष्टु महेश क्या कहा बाबा कहा मेरे बिना स्वर्ग ऑडियंस के बिना थियेटर जैसा लग रहा है मुझे वहां बुलाया है बच्चा अगर ऐसा है तो मैं भी आपके साथ चलूंगा बाबा वह समाधी है बेटा समर कैम्प नहीं जो जब चाहे तब वहां चला जाए सिनेमा थियेटर है शो के वक्त ही सिनेमा देखना चाहिए बुलावे क कि मृत्यूं कैसे हो सकती है यह साल चलती है उससे भी एक दिन थियेटर से उतरना होता है वैसे ही आत्मा भी है आपके बिना नहीं रह सकता बाबा मुझे भी अपने साथ ले चलिए प्लीज बाबाब प्लीज प्लीज पोले तक यह पीछया नहीं चोड़ने वारा अगर मर तेन रुपिस 50 रुपिस टेन रुपिस 50 रुपिस अरे है मेरे पास लड़की के बाजु किसी इठ नहीं है यह लड़की कहा है वहां है मेरा हिसाब हाँ तुझे ढूंड रहा था ये ले सौ भाई भाई एक टिकट दीजे एक ही है लेकिन नहीं दूंगा क्यों वाटर बॉटल में क्वाल्टर मिला कर सिप करते हुए सेकेंड शो देखना मेरी आदत है रोस सुपर्व हुँआ है क्या है मैं सोचा कोई बात नहीं आदत है सब कुछ खत्म होने वाला है सब कुछ खत्म हो गया शिप डूब रही है रोस रोस जैट डूब गया नामझे चुब रही तुब रही है शब क्या हुआ मैडम कि नाम के मालदीव में डूब गई है रही ह्वासर ये तो अपनी शिप का यह तो अपनी शिप का नंबर रहा है रोच और रोच60 नाम वाला है इस ग्यान की को स्व कुछ पता है सो ये इस साय ने को बताईए शिप दुब गई तो क्या हुआятся चुनेमा सुपर हिट मेगा हिट शायद आपको सीनिमा है पर टेन रुपेज यह कह रहे हैं झाल लगाने पर प्रोफित आरे यह उठाए ने इन्हें उठाई है और सिनेमा निमासी बाबा हो गया इसी फ्लैश बैक की वज़द से उसने मुझे ब्लैक मेल करके मुझे पैसे वसूले शुरू कर दिये सुबह सुबह उड़कर भजन करके पैसे कबाना और शाम होते ही सारे पैसे उसके नाम कर देना इनी सबसे पीछा छुडाने के लिए मच कित्ने दिन तक थेटर में चलेगी किस स्टार का समय चल रहा है यह आपको कैसे पता तो यह है प्राब्ल्म बारिश हो धूप हो दिन हो रात हो सिनेमा पर जीन वाले सैक्ष्टेंट वाले को पता होता है सिनेमा कितने हितो clip लेकिन डिरेक्टर को नहीं पता होता मेरे जैसे ब्लैक टीकट मेंशने से आप में लगड़ी क्यों है बच्चा आपकी पर भरोसा करके कि मंडब से उट कर भागा आज लिंद्धी बर्माद करती आपने मेरी मत मारो उदर क्यों देख रहा इंटर्वhel है क्या वह पैर हाँ पानी ले दे और सर पर छेड़क ले हाँ एसे मेरे हाथों से अपने ये पैर धुलवा कर यह ही है वो पैर वही पानी अम्रित बोलकर मुझे पिलाया था ना पिर उधर देख रहा है निया इंटरेवल है क्या रात में नीद आई ना बबा बबा एक छोटा सा प्रश्न है रात में आप ज्यान समाधी में श्री तिरूपती वेंकटेशर स्वामी से गुरुवर बालकृष्ण से कुछ बात ही कर रहे थे बीच में कोई एक और नाम सुना करता है नाग देवता बोलकर जूड़ बोला तुने और पूजा हेगड़े पूजा हेगड़े का नाम लेकर यह नई प्रकार की पूजा अच्छा सा आइडिया देता हूँ मुझे मार मत तुझे एक अच्छा सा आइडिया देता हूँ रुक जाओ परवात्मा का बुलावा आया है अवज उन्हें मुझे कुछ काम होगा जाना ही होगा आप दुखी मत होना यह मेरा शिश्याप के साथ रहेगा सुनामी बाबा चलता हो किट्टू अब पूरे आज हमारी प्रॉब्लम्स पूरी तरह से सॉल्व होगी है एक्स बेबी इसका नाम बेबी ही है नाम लेके बुला रहा हूं तो देख क्यों नहीं रही है शाद उसे पता ही ना हो कि उसका नाम बेबी है ए ओपन करने आरे यह देख इसमें कार्ड है म यह लगबाग इसमें एक करोड होंगे यार ओमाइगाड ओमाइट यार अगर यह बात पहले पता होती तो शहर में कुट्टों की तरह कुट्टों के पिछे भागने से अच्छा इसे ही पकड़ लेते प्रॉब्लम सल्व हो जाती कुट्टों के साथ रहते रहते तिरी बु से कितना भी प्यार करते होंगे लेकिन पांच लाग मांगने पर सीधा एक करोड है हमें नहीं चाहिए सर हम नीच काम भी नीटली करते हैं बेबी के साथ एक्स्ट्रा अमाउंड भी आपके कंपॉंड में रख देंगे आप बिस्किट क्या है अरे वही कुत्तों के बिस्कि यार ये बीच में बेटी कहा से आगी मामला तो कंफुजिंग हो गया मेरी अभी समझ में आ रहा है क्या उसने एक करोड कुत्ते के लिए नहीं दिये थे बेटी के लिए उसने फोन में बेबी जो बोला वो डॉक के लिए नहीं डॉक्टर के लिए किसे ने उसके बेटी को क पिद्नाग करके एक करोड गोलकोंडा लाने को नहीं से कन्फूजन इस्टार्ट हुआ है तो अब क्या करेंगे जा कर उसके घर पर छोड़ देंगे जाकर उसके बेटी को ले आएगा वह अरे यार भाग-बाग क्या अमारी हालप खुराब अगई थोड़े पैसे हम लोग र तो गंटे का टाइम और ले ले एक करोड और एकसेस कार्ड गोल कोंडा में लेकरा तो बारा टाइम नहीं दूगा सिर्फ तरी पीटी की लाश कूरियर में भेजूँगा बाए मैडम क्या हुआ जिमी कहीं मेल नहीं रही जिमी कहां जाएगी जानकी के साथ वॉक पर गई है जिमी मतलब उन लोगों ने कुट्टे के लिए पांच लाग मांगे थे और दूसरों ने बीवी के लिए एक करोड मांगे एक करोड और एकसेस कार्ड एक ने चार मेरा नानिक ल बेवी सुनिए क्या हुआ क्या हुआ जी बेवी क्या हुआ जी आजियो अबुलेंसे गॉल करो के अरे यार यह इथे इतनी उसली पुलिक क्यों आई है कहीं इसका मालिक ऊपर तो नहीं निकल लिए नई है यार यह केस बहुत आगे बाढ़ गया है अकर हम दिखेंगे तो पकड़े चाहेंगे और हमारी जोफ़ाट लगाएंगे अब क्या करें यार निकल चलते हैं चल चल निगाल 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 सब्सक्राइब के लिए इस केस के लिए स्पेशल ओफिसर का पाइंट किया है अगर तू नहीं भागा तो मैं तुझे शूट करतूंगा जीने का कोई चांस ही नहीं और अगर तू भागा तो तेरे उस टर्ण तक पहुँचने तक वेट करूंगा सिर्फ एक बुलिट खर्च करूंगा तेरे लिए अगर तेरी किस्मत अच्छी होगी तो तेरी जन्दिगी बच जाएगी चॉइस इस तुझे मौका चाहिए या मौत चाहिए सर दशूर कीजिये न यह कॉफी एतनी ठंडी क्यों है सर वो भाग जाएगा सर बोलिये सर आंटी पुलिस यह इंसिडेंट कब और कैसे हुआ जानू ने किसी पर फोन पर बात की और हमारे कुटे को बाहर लेकर चली गई उसके बाद कुछ लोगों का कॉल आया और फिर उन्हें टेंशन हो गई मुझे इतना ही पता है किड्नाप किस ने किया है यह तो शायद उन्हें भी नहीं पता फोन पर उन्होंने किस से बात किये भी नहीं पता पता नहीं जानकी की कॉल लिस्ट देखी क्या यह सर लास्ट कॉल कृष्णा मूर्ति की थी सर कृष्णा मूर्ति जब जानकी को उसके बारे में पता चला, तो उसने उसे ब्रेक अप कर लिया तुम्हें पता है वो कहा रहता है? कार केर, माधापुर में सा रामारुज, सर दस मिनट के अंदर वो मेरे सामने होना चाए इनकम टैक्स कमीशनर आधित्य नाराइन की बेटी जानकी नाराइन का आज दोपह में अपहरन हुआ है ये बात जैसे ही पुलिस को पता चली, उन्होंने किड्नैपर्स को पकड़ कर आधित्य नाराइन जी का दिया हुआ एक करोड कैश भी बरामत कर लिया इन तीनों किड्नैपर्स से अभी बंजारा हिल्स के पुलिस टेशन में पूछताच हो रही है इनका नाम है किट्टू, अपू और पालू ये लोग एक तरफ कार मेकानिक का काम करते हैं और एक तरफ किड्नैपिंग करते हैं पुलिस इनसे अब और जानगाई हासित की कोशिश कर ली है मार दे, मार दे, मार दे, किल मी आइसे मारना चाहता था मुझे, यू वान इट पिल में आप मेरे भगवान हो भाया, मैं आपको कैसे मार सकता हूँ क्या है ये सब, एक करोड कैश क्या है, ये लड़के कौन है, ये मेरे पूलिस तक कैसे पहुँच गया आपने एक्सेस कार्ट के लिए बोला था, और मैंने अपने खर्चों के लिए उससे एक करोड कैश मांग लिया था खर्च के लिए मैं दे देता ना, सौरी भाया आखर उसमें ऐसा क्या है, ये मैटर पुलिस तक पहुच चुका है, कल या बसो हम तक भी आ जाएगा, मैं आदित नरायन को फोन करके ये पूचूं कि ये मैटर पुलिस तक आखर कैसे पहुचा, ये सब पता करने के लिए हमें आदित नरायन नहीं चाहिए, वो तीनों चा यार, फिल्मों में दिखाता है के पुलिस तरसा में चड़ी में बाढ़ आरायन वे ऐसा करेंगे क्या, ये सारी बाते है अब ही क्यों कर रहा है, चड़ी पहनना भूल गया हुँ यार। लड़की कहां है हमें पता नहीं है लड़की कहां है यह तो बार बार एकी बात क्यों बोल रहा है तो तुमाग खुराब हो रहा है मेरा सर ऐसे चूट लएगी सर आपको अगर ज़ादा किया तो कपड़े उतारका अन्मारों गों को अईसे नहीं बताओगे तुम लोग जब थर्ड डिग्री लगेगी तब जब निकलेगा तुम लोगों के मुँसे अगर ने कोई डिग्री कोई एंब्या नहीं किया सर एंब्या की नहीं यहां पर पिटाई की एक करोड कैश मिलने पर भी तुम लोग जर्म कुबोल नहीं कर रहे हो बहुत शातिर लगते हो तुम लोगों का कैश के साथ रंगे हाथ पकड़े जाने पर उन खुत्तों को किड्नेप करने वालों ने इंकम टेक्स ऑफिसर की बेटी को किड्नेप किया होगा ऐसा सिर्फ मेरे मन में डाउट था लेकिन अब जैसा तुम लोग कह रहे हो 100% तुम लोगों नहीं किड्नेप किया होगा हम लोगों ने सच में उस लड़की को नहीं देखा सर शुच में इसे देख कर बोल यह लड़की तो किट्टू की गर्फ्रेंड है सेर यही लड़की आदित नारायान की बेटी अब इसांदोध किड्नेप। कर देका किजिदे न ही किँर समझ में या रहा है सर जानु की जिंदेंगी खत्रे में कुछ किजिए अच्छी करता है तू किसी कॉमेडी शो में ट्राइब कर इन्हें गाड़ी में बिठाओ रामानोज जी बोल बंद्रा भाया पुलीस उन्हें चीप में बिठा कर ले जा रही है तू उन्हें फॉलो कर यही यादित नारायन की बेटी है बेटा तूमसे बात करनी है किटू बहुत बाते करनी है तूम किसी से प्यार करती हो डाड बेजी से कोजे बताओ किटू बहुत अच्छा लड़का है I love him अच्छा लड़का इसलिए प्यार किया या प्यार करने के बाद वो अच्छा लड़का बन गया नहीं पापा मेरा दिल गलत नहीं हो सकता फैमिली बैग्राउंड क्या है उसका? उसकी फैमिली नहीं है फ्रेंस के सिवा है और और एजुकेशन? गुड गुड लेकिन वो गराज चलाता है दोस्तों के साथ तो जॉब क्यों नहीं कर रहा है वो बड़ी आटो मोबाइल कंपनी शुरू करना उसका एंबिशन है सो इस एंबिशियस उसको मैंने वे सिर्फ पचाश जारी नहीं चाहिए करोणों चाहिए होंगे कूमान डाईट ओके ओके तो पहले किसने प्रोपोज किया मैं नहीं मतलब वो तुमसे प्यार नहीं करता है तुम्हारे प्रोपोज वे उसने प्रफिट देखा होगा इसलिए हाँ कर दिया होगा पापा उसे आपके स्टेटस के बारे में कुछ नहीं बता तुम्हारा financial status जानने के लिए तुम्हारी lifestyle काफी है वो तुम्हारे पैसों के लिए तुम्हसे प्यार का नाटा कर रहा है आप जो भी कहें कि तुने सिर्फ पैसों के लिए मुझसे प्यार किया है मैं नहीं मानती जितना असान दिल देना हुता है बेटी को देना उतना असान नहीं होता है, मैं बाप हूँ, मेरे अपने कुछ डाउट्स हैं, मैं जो बोलूगा तुम करोगी क्या? जैसे ही तुम हैदराबाद लेंड हो जाओगी, मेरा दोस्त तुम्हें 25 लेक्स देगा, मज़े पता है तुम एरपोर्ट पर उतरते सीधे गराज जाओगी कार रेपेर का बहाना बनाकर वो 25 लेक्स तुम वहीं छोड़ेगा जानकी के कार में ये बैग मिला है? तुम अपने पास ही रखो, कल सुभे ले लूँगी येलो बैग, येलो कीज ओके थांक यू, आप तुलिए बेवी, मोलो क्या हुआ? सौरी ड़ाइड, आप हार गये आपके टेस्ट में खिटू जीत गया मैंने जैसे पैसे छोड़े थे, वैसे मुझे वापिस मिल गये है I'm sorry मतलब मैं हारा नहीं बिटा, मैं जीत गया तुम्हारे सेलेक्शन जीतने का मतलब है, मेरी परवरिष जीत गयी है ड़ाइड, लेकिन वो कैश बेभी, वो फेक मनी है फेक मनी? करना पढ़ता है बेटा पैसो कहीं नहीं जरुद पढ़ने पर जूट का भी इस्तमाल करना पढ़ता है वो फेक मनी अपने पास ही रखना मैं वहां कर उसे लीगल प्रोसीजर से जलवा दूँगा I'm very happy for you हैदरबाद आते ही किट्टू से बात करके तुमारी शादी के लिए मूरत फिक्स करवाता हूँ Thank you dad, thank you so much I'm sorry किट्टू, I miss you कहा हूँ किट्टू जंगल मुझे बच्पन से पसंद है इंसानों को मारना उससे भी ज़्यादा पसंद है हथकड़ी खोलो इनकी जी सर चलो भागो सर, if you don't mind आप हमारा एंकाउंटर नहीं कर सकते सर क्या बोला? आपको लगता है कि जानकी कहा है हमें पता है वही अगर हमें मार दोगे तो आपको लोगेगा कि आपको नहीं पता कि वो कहा है क्या बात कहीं भाई? सही लोजिक है अबे पागल, इधार आ या खड़ा हो जा चलो आप भागो अगर खड़े रहे तो कुट्टे की मौत मरोगे और अगर भागे तो उस टर्निंग तैक मैं वेट करूँगा दोनों के लिए एक एक बुलेट यूज़ करूँगा किसमात अच्छी रही तो बच भी सकते हो हाँ, बोल भाईया, पुलिस उन लोगों को शूट करने वाली है मुझे वो कार्ट चाहिए बले इस पुलिस वाले को मार दे लड़के नहीं मरने चाहिए ज़ाइस लोस, तुम्हें मौका चाहिए या माद सर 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 उने मर शूट कीजए सर सर फीली सर फीली सर वो कुछ नहीं जालते यह इसकी गरण अगई तू लोग भागया सर बहुँ भाग गई सर यह अगई सर यह लग अच्छा था इसलिए नहीं चलिया बाबा का अश्रवाद जयनिमासी बाबा गन जो नहीं चलिना वह बाबा की वज़े से नहीं तो कैसे अधितनारे ने फोन पर क्या था पता है तुझे पैसों के साथ इसके पैसों के लिए यह किड्नाप नहीं हुआ है इसके पिछे कुछ तो कहानी है यार बैग उपन करते वह काड़ उपर ही रखा हुआ था अपने कोई काम का नहीं यह सोच के मैंने काड़ वहीं फेक दिया था अभी अगर वह एक्सेस कार्ड हमें मिल जाए तो आज जाने के लिए हमें कोई नो कोई गाड़ी तो चाहिए होगी है वहां कुछ लाइट दिखाई दे रही है चाहाँ चाहाँ जोगी जी धीरे धीरे जोगी जी वा जोगी देखता नहीं है क्या तुरुचे अहां यह क्या यह तो चेहरा देखके ही बीमारी बता रहा है क्या हुआ भाई आप उसके उपर गिर गए जान बुचके नहीं गिरा था बेवकूब मुझे जान पहचान कर लगा इसलिए ठकराया त्रेलर दिकस्ति नहीं में बता रहा है इससे चोकन ना रहना पड़ेगा मुझे है दो पराठे लाओ अभी लातां बाई यह सामने आकर क्यों बैठ गया अब तीशू पेपर क्यों खा रहा है आप टीशू पेपर खाने से बॉड के टीशू इस्ट्रॉंग होतें इसा तीवी पे बताया रहा ने बताया निमासी बाबा तो इसने पैचान लिया ठीक है भाई, निकल रहे है, कौन है भाई, किटू और उसके दोस्त गारेज में नहीं है, वो जहां कहीं भी हो, उन्हें पकड़ कर लाने के लिए भाई ने फोन किया था, मैं हादू कर आता हूं भाई, ठीक है जल्दी आओ, किसी भी तलसे से मैनेज करना होगा, तुम्हें स तुमने कुछ नहीं देखा, ठीक है ना, मैंने सब कुछ देख लिया, अधा-धा ठीक है ना, आधा-धा दिख रहा है ना, अब लगता है, इससे पता चल गया, कि मुझे आधा ही दिखता है, देखो, तुम चाहतो कि ये बात किसी को पता ना चले, तो मेरा दस, मैं मुझे पैसे दे रहा है, सुनो, ये पैसे तुम मुझे क्यों दे रहे हो, वो एक बात में बता नहीं है, बात ये है कि वो देख भाई किससे बात कर रहे है, देख, उस काले कववे को और उस मोटे को ये बहुत पता नहीं चलनी जाए, ये कववा मोटा कह रहा है, अपने होगा राता हूं है है कि अधिन कहुंए जिन बाबा का अबिशेग कर रहा चाहिए उनके आके तो सुसु कर रहा तो तो मुझे मार डालो मैं इसे फिनाई से साफ कर दूगा जो सुसु तुने पाप किया उसे कैसे साफ करेगा जाओ जानू की चान कद्रे में है कार मिल गई है चलना अभी कौन सी कार हेई चुक कर उबान रख हेई गाड़ी पीचे गुवा हाँ ठीक है अबे याद कर उसे कहा फेका था अरे यार मैंने तो इदेरी कही फेका था पर कुई आए है ये कौन है यार पता नहीं है हेई हो राएक्सिस कर दो ले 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 उटाना अरे पूलिस आ ले लेकिन कोई देख क्यों नहीं रहा है शटर तो खुला है लेकिन कोई देख क्यों नहीं रहा है बार निकाल बार निकाल चल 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 ड़ी चल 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 ऐ शेष्वू चल दी कर पुलीस आ रही है माप्रे पुलीस अब यपी रूप कहें जा लाए जल्दी करो, जल्दी करो, तो बच कर जादा नहीं चाहिए भर्यार, इस फोन तो क्यों आ रहे है? स्पीकर ओन कर क्या हुआ, मारिशी तेरा इंतजार कर रहा है जल्दी कार्ट देकर, सेफ के आटप्स लेकर आजा वक्त नहीं है अलो, अलो, बदरा, अलो, कार्ट दे कार्ड बोल रहा है, सेफ बोल रहा है, रिशी बोल रहा है, असल में है कोन यार? अब मुझे सबकों समझ में आ रहा है अभी जिसने कॉल किया था, उससे सेफ चाहिए वो IT Headquarters में है आदिति नारान, IT Commissioner है अभी अगर वो सेफ चाहिए तो कार्ट ज़रूरी है उस एकसेस कार्ट के लिए जानू को किड्डैप किया है एक सेफ के लिए अगर कोई इतना कर रहा है इसका मतलब वो कंटेंड उनके लिए बहुत इंपोर्टन्ट है अगर वो सेफ हमारे हाथ लग गिया तो ज़रू सेफ रहेगी अगरे उसने फोन पर जो आइटी ऑफिस बताय था वो यह ही है तुम लोग हम ही है भद्रा का है तुम्हें बहद्रा चाहिए या काड़ काड़ चाहिए लेकिन तुम लोगों कभी देखा नहीं आधर हमने भी पहले नहीं देखा तो तुम लोग नय हो अगर बार बार एक दुसरे के चेहर अच्छा लगता है ठीक है चलो हलो वहाँ सेही टिपी केमरा है पर पीछे आओ मतलब दूसरे रास्ते से कर गर मां हैं रहे सर इतनी रात को क्या प्रावलम हो गई तो जल्दी कहां जल्वे खराब गन खराब गाड़ी और अब ये कुट्तों की गाड़ी क्या ये ऊपरियोнокों चाहिए से टाइम पास क्यों कर रहे हो ओपन करो और हमें ऊपन कर नहीं होता तो तो त Сам कि बुलातेए ठीके पासवड बताओ आप पासफ़ड पासफ़ड कभी को इसी को बताता क्या ठीक है ठीक है बॉस को करो बॉस एक टाइम है अगर कोई याय तो पकड़े जाएंगे अंब मेरे फोन में बैलेंस नहीं है अपने फोन से करोू ना बतरा का फोन है, इसे पासवर्ट बताऊगा, पूछ लेते हैं वहीं फोन कर रहे हैं, बात करो न हलो, हलो, सर, काड लेकर रहा है, पासवर्ट बताईए उपन कर दो गुड़ गुड़ पासवर्ट नोट कर लो, सर, बताईए सर 6, 7, 8, 6, 7, 8, सर, 1, 2, 1, 2, सर बाया, तू यहां क्या कर रहा है, हलो, सर, हलो, सर, बताईए सर, हलो, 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 यार, सेफ ले, उचल, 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 अब क्या करें, अगर मैं सही सोच रहा हूँ हूँ, तो वही हमें कॉंटाइक करेगा, है, प्राइविट नमबर है, हलो, तो यह बात है, तुझे जानकी चाहिए, मुझे सेफ चाहिए, तु सेफ लाकर दे दे, मैं जानकी को सेफ ली तुझे दे दूँगा, कहां पर आना है, रोड नमबर फाइव, आलको फैक्ट्री, कॉर्न बिल्डिंग, क्या हुँँ, क्या है। वह आवाज किस59, NWC वह बहुत बारस था है, बहुत बा देंजर। उसके रहना, तुम उसे कैसे जानते हो वह जो है हना ब्लैक मेल करके जीता है, मैं बहुत ुंप खुशी से जी रहा था, उसस ये करुद में ऐसे खको, बप्एम क्या तो सामने एक रुप्य का खर्चा क्यों खड़ा हो जाता है इस बार यह मिल गए भाई अभी नहीं छोड़े लिए मिलना क्या है भाई हम तो आपके पास यह आ रहे थे हम आरे पास तुलाओ कैश दो वह अपने मोदी जी ने कहा था ना के कैशलेस इसलिए हम हाथ में रख रह हाउ यह हम लोगो गुंआ रहा है मतलब मतलब भाई आपको तो मेरी मुश्किल्ए मेरी प्रेम कहनी पता है ना आप भी तो एक लवर ही हो ना तो सिरफ आप ही समझ सकते हो भाई यह पेर सब्सक्राइब ना तो रिफयर से पागल बना रहा है जानू के लिए ना हाँ ठीक ह भाई उसने कैशलेस कहा था तो बिना कैश की वो पैसे कहां से देगा भाई पेटियम कर देगा वो भाई वह आम सब को फिर से पागल बना जिया जल्दी भागारे याद कि अधिया यह उसे का देखना में अंधर चाहिं जार तुभी अपर देखना हां कि सुचा था कि सेफ लाने वाला दर्मेंदर पाजी की तर सिक्सपेक वाला होगा सिम काट जितना दिखता है ये तो सेफ कहां है जानू कहां है तेख किटो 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 समझ कई इथ समझ में आ गया समझ में आ गया कम तुम्हारी कुछ आया और कंट तहीं तुमसे मिलने आ रही तो उठा लिया ध्यां मुझ। रहा तुट्ता त्म आहिं के वह एक हस्याज़े और तुम तुम सुचाला लड़की पटाने का कोई नया आइडिया निकाला होगा मुझे क्यों नहीं बता है कि तुम्हें प्यार से बेबी बुलाते हैं हलो वो मैं दो मिनिटा ब्रदर इंपोर्टन मैटर पर बात कर रहे हैं परस्नल बाते अगर प्राइवेट में की जाए तो अच्छे लगती है मेरा सेफ का है पहले ये बता मुझे बाहर कार में है ए बदरा जा ले करा ठीक है प्रदर हम भी चलते हैं है तु लिमिट पार करेगा मेरी बुलेट गन पार करेगी सेफ आने के बाद ही हम तुझे छोड़ेंगे सेफ आने के बाद हमें छोड़ दो कि इसकी क्या गारेंटी ह तुम तो बहुत बड़े ब्लाकमेलर हो तुझे कैसे पता चला तुने सेफ ओपन किया था क्या पता इसका मतलब सेफ ओपन करने पर समझ में आएगा इसलिए उस सेफ के लिए इतना टेंचन हो रहा है अब तक सोचाता सेफ आने के बाद तू बज जाएगा लेकिन अब सेफ आने तक की तू जिन्दा रहेगा जा बद्रा रुक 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 पिचले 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 मिल गए वो लोग गाड़ी गुमा गाड़ी गुमा गाड़ी गुमा गाड़ी गुमा यार यह लोग कहां से आगया हूँ भाई आप याँ एए ओकी टुका है वो तो मुझे नहीं कहा है बोलेगा या नहीं है चल चल बे हम अभी तक अंदर नहीं कुछ सब्सक्राइब इसे हजार बार कह चुका हूँ कि रात ने पंचायती मत कर सुनता ही नहीं है भाया भाया हमारे साथ चीटिंग हुए भाया क्या हुआ हुआ वो संसेट के बाद फोन मत करना अंधेरे में गलती हो जाएगी तो अंधेरे में करते हैं इसमें नया क्या है अच्छी चल फोन रख अब तुम फोन करोगे तो मैं नहीं उठाओंगी पारो समझा करो काम पर हुना ठीक है वाह बढ़िया प्लान किया है किट्टू का माफिया बेक्राउंड है भाहिया इसका बेक्राउंड बहुत खतरनाग लग रहा है भाई यह सारे के सारे मुझे पक्का माफिया नजर आ रहे हैं सिर्फ पांच लाग रुपे के लिए इतना बड़ा रिस्क क्यों यह कौन है रात में संक्लासेस पैंड कर क्यों गूम रहा है पता नहीं भाईया भाई ने टाइम दिया था ना किड्नी देने को कहा था ना दे दूस्तों मैनेज करना पड़ेगा चुब क्यों हो गए तुम लोग आपस महीं बात कर लो शाबास भाई आप तो शेर हैं भाईया यह ग्रूप तो बहुत ही स्ट्रॉंग लग रहा है ओपर से वह यलो शट वाला तो बहुत ही खतरनाक लग रहा है हम लोग कंप्रोमाइस क उतल अच्क्य भा गर भांटका अभी किक कि लिए गृवतर खोतरने करने की बातव होँगी दॉगो में मिल्स होगे पेचित काट पाइम करने की लिए इध that when ne उतार चल यहां से निकल तो यही है तेरा अड़ा लड़की को यही छुपाया था गया क्या कह रहे हैं सर यह वो जगह नहीं है सर जहां हमें आना था आप चाहें तो मुझे अपनी खराब गंद से उड़ा दिजे पर ऐसे इंसल्टों मत किजिए सर बहुत बोल रहा है तो चा अंदर फाइरिंग हो रही है सर हम रिस्क क्यों ले कंट्रों में फोन करके एक बटालियन मेजने के लिए के लिए यह सर भाई हजो और ने गोली लग जाएगी तेखा तुने पुलेट से भी डटते बुल्डोजर की तरह सामने खड़े हुए अभी तक क्या हिम्मा दिखाए भाई चला खोली चला भाई चला चलाओ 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 है मुझसे पंगा मतले ना अगर सटक गई तो एक एक को मार डालूंगा अरे देख के चलाओ भाई विज यह है किस गैंका पता नहीं भाईया बहुत ही कन्फ्यूजिंग करेक्टर लग रहा है मुझे तो यह अरे यार बुलेट खता होगी दो बुलेट देना तकले यह कोई बैंक जो तुझे कर्द दूगा इस गन की बुलेट के त्यरे गन में चलेगी चलाट अरे बीज में कौन याद कर रहा है हेलो कहां पर हो बताओ मैं खुद ही आ जाती हूं आकर क्या करेगी आजा आजा आज अरी के काठी की तरह गोल गुंकर गोलिया इंसान है किड्ना भी वही करता है रस्ती भी जला देता है वहाई सुनो ना दो बुलेट दो नहीं यार यह चल जा है इतना बड़ा सूट पैन रखा है बिल्कुल भी हेल्पिंग नेचर नहीं है क्या चाहिए तो क्या लोट दू किसी की नहीं सुनता क्या रहा है क्या हुआ सब लोग साइलेंट क्यों हो गए मर गया डर के भाग गये भाई दिवार पर गोली के चला रहा है अरे बापने इतनी देर से मैं दिवार पर गोली चला रहा था है तुम लोगों को वांड करने के लिए दिवार पर गोली चलाई है अगर उस छेद बरी दिवार को देख कर कोई मेरे सामने आया तो वो छेद उसकी बॉड़ी पर होंगे और उसकी बॉड़ी सम्शान में चीर दूंगा सब उस बैक के बज़े से वह पैसे फेक क्या तुम जनते थी क्यों फेक मनी है हां किटू धोका दगा बदला तुमने चीर्ट किया मुझे कम ओन लेट्स को सब कुछ बता देंगा यहीं रहूंगा मुझे अभी जानना है तुम्हारी बज़े से कुत्तों को किंड़ी जाते एंभी क्या नाम काशी है तुम्हेरा प्रूफ करन लेटी ऑवाई कहां थेखर नहीं कि जैसे तुम्हारा प्यार फेकि नहीं है मुझे झांना तुम्हें कुछ हुआ तो लियना तुमति मेरी है तुम्हें ठीक नहीं है भी ऐखान पे तुम्हें बताना चाहती थी ठीक है लेकिन यह जगा सही नहीं है बाहर चल कर बात करते हैं कि यह पापन पुलीस यह क्या कर रहा है अरे पप्राब पकड़ा दिया यह गन दिखाकर वो गन क्यों निकल दा है अरे यहां भी आ गया तु वो क्या है कहा था न दस जार दूंगा बस मुझे शांती से करने दे शांती से क्या करने दू तुझे कहा है ए तु है क्या लगता है चला गया तो इस भाई सहाब को रात में दिखता नहीं है हलो हलो टीचीपी बोलो सीटी के बहार एलको फैक्ट्री को पुलिस ने सराउंड कर लिया है तुझे पांच मिनट का समय दे रहा हूं आस पास एक भी पुलिस नहीं दिखनी चाहिए समझ क्या है हलो हरो तु तो बोल रहा था तुनने किडनेप नहीं किया मैंने इसका किडनेप किया हूता तो यह मेरा हाथ क्यों पगड़ इतने सारे लोग कहां से आगए साराउन सुर्या, वहां किसी को आरेस्ट मत करना सर लेकिन क्यों सर जस्ट फॉलो माई ओर्डर्स एबॉट दो मिशन ओके सर ये क्या सर जाओ सर इसने जानू का किड़नाप किया है सर वो बड़ा ब्लैक मेलर है उसे कैसे छोड़ सकते हैं उपर से ओर्डर है, मैं कुछ नहीं कर सकता दढ़की मिल गए ना, जाओ ये चल ले है, चल चल तैंक यू वो सेफ के लिए अपने पास जरूर आएगा सब तैयार रहना आ गया सेफ कहा है सेफ कहा है स्प्रे कहा है आदित्य नारायंग की बेटी जानकी नारायंग जिसका अपरन हुआ था वो अप्सुलक्षित घर लोट आई हैं इस केस में जिन तीं लड़कों को अरेस्ट किया गया था वो निर्दोश पाए गये लेए अपने आफाटी आफा़की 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 अफा़की ये और पुलिस ने उन्हे छोड़ दिया है लेकिन इसकी डैप के पीछे जो असली गुन्हेगार है वो अभी भी फरार है